Exercise 1.3 का क्वेश्चन नंबर वन है हमारे सामने, जिसमें क्या कह रहा है, prove that root five is irrational. हमें root फाइव को irrational प्रूव करना है, तो इसको कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से प्रूव किया जाएगा, जैसा कि थ्योरम 1.4 को किया गया था। ठीक है, तो इसमें हमें अपोजिट एज्यूम कर लेना है। root five जो irrational प्रूव करना है तो हम इसे एज्यूम कर लेंगे कि ये क्या है, Rational नंबर है। तो let us assume the contrary that root five is rational. हम इसे एज्यूम कर लेंगे कि ये क्या है, एक Rational नंबर है। अगर ये रैशनल है तो root five equals to a by b. ये क्या होगा, ए बाई बी की फॉर्म में होगा, जहाँ पर बी हमारा जो होगा not equal, b not equals to zero and a and b are coprimes, और ए और बी हमारे क्या होंगे, वो को प्राइम्स होंगे। को प्राइम्स नंबर्स आपको पता होना चाहिए कि जिनका एच सी एफ वन होता है उन्हें हम को प्राइम कहते हैं। ठीक है, तो इसे इस इक्वेशन को रीअरेंज करेंगे, बी को दूसरी साइड लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा root five b equals to a. ठीक है, अब कर देंगे दोनों साइड स्क्वायर, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों साइड स्क्वायरिंग करेंगे तो स्क्वायर करने पर root फाइव बी का स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा फाइव बी स्क्वायर और ए का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर। तो ये जो हमारी इक्वेशन आई, इससे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि ए स्क्वायर जो होगा वो फाइव से डिविजिबल होगा। ठीक है, तो हम कंक्लूजन निकालेंगे a square is divisible by five, a square is divisible by five. अगर ए स्क्वायर जो फाइव से डिविजिबल है तो थ्योरम 1.3 आपने पढ़ी होगी, तो हम कह सकते हैं उसमें उसके अकॉर्डिंग कि a also divisible by five, a भी फाइव से डिविजिबल होगा। ये हो गया हमारा कंक्लूजन नंबर वन। अगर ए फाइव से डिविजिबल है तो हम ए को इस फॉर्म में लिख सकते हैं a equals to five c, जहाँ पर सी हमारा कोई where c is any integer, जहाँ पर सी हमारा कोई इंटीजर हो, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो। ठीक है, तो ए की वैल्यू जो फाइव सी हमने यहाँ पर एज्यूम की है, इसको हम पुट कर देंगे ऊपर वाली इक्वेशन में। ए जो भी ए की वैल्यू है उसकी जगह हम रखेंगे फाइव सी ऊपर वाली इक्वेशन में। तो ऊपर वाली इक्वेशन क्या है हमारी, five b square equals to a square, a की जगह हमें क्या रखना है, फाइव सी। ठीक है, तो फाइव सी, ए का स्क्वायर हो रखा है तो फाइव सी का भी स्क्वायर कर देंगे। तो इसको सोल्व करेंगे, ये आएगा five b square equals to five का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव और सी का square c square. Cancel out करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो इक्वेशन आएगी हमारी b square equals to five c square. तो इस इक्वेशन से b square equals to five c square, इस इक्वेशन से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि b square is divisible by five, B square जो है वो फाइव से डिविजिबल होगा। अगर बी स्क्वायर फाइव से डिविजिबल है तो B also divisible by five, B भी जो है वो फाइव से डिविजिबल होगा। ये हो गया हमारा कंक्लूजन नंबर सेकंड। तो by first and second conclusion, by first and second conclusion, first और सेकंड कंक्लूजन से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ए जो है फाइव से डिविजिबल है, मतलब ए का फैक्टर फाइव है और यहाँ पर बी का फैक्टर फाइव है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि A and B having common factor, common factor five, इनका यहाँ पर क्या आ रहा है, कॉमन फैक्टर फाइव आ रहा है, लेकिन हमने इन्हें ये ए और बी क्या थे हमारे को प्राइम थे, इनका तो कोई हमारा कॉमन फैक्टर वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं आना चाहिए था वन के अलावा, लेकिन यहाँ पर क्या आ रहा है फाइव। तो ये जो भी कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है हमारे क्वेश्चन में वो किस लिए आ रहा है, ठीक है, ये किस लिए आ रहा है, क्योंकि हमने रॉन्ग इनकरेक्ट एजम्पशन किया है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि this contradiction is arisen because of our incorrect assumption. जो भी ये विरोधाभास हमें क्वेश्चन में नजर आ रहा है वो किस वजह से है, क्योंकि हमने इसको रूट फाइव को जो रैशनल लेट किया था ये गलत किया था। तो हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, कोई नंबर रैशनल नहीं है तो हम उसको क्या कह सकते हैं, इट इज irrational, ठीक है। So we can say that root five is irrational. ये हो गया हमारा यहाँ पर प्रूव, ठीक है। तो इसी तरह से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। रूट फाइव की जगह आपको रूट सेवन दिया जा सकता है, रूट इलेवन दिया जा सकता है, रूट टू, रूट थ्री, बहुत सारे क्वेश्चंस जो है हमारे बिल्कुल इसी तरह कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से बिल्कुल इसी फॉर्मेट में उनको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो प्रैक्टिस कीजिए इस टाइप के क्वेश्चंस की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन से चार नंबर का ये आपके एग्जाम पेपर में पूछा जाएगा आपसे, ठीक है।